हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं Sujeet kumar आपको Sai Academy में स्वागत करता हूं। और आज मैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कशन करना चाहता हूं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि सीबीएसई ने इस सेशन के लिए 30% सिलेबस को रिड्यूस कर दिया गया है। तो ये आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है कि आप लोगों को 30% सिलेबस इस बार कम पढ़ना है। तो आज मैं उसी से रिलेटेड ये वीडियो लेके आया हूँ, जिसमें मैं क्लास नाइन्थ का मैथ का रिड्यूस सिलेबस के बारे में आप लोग से डिस्कशन करूंगा। इससे पहले मैं क्लास टेंथ का reduce syllabus already video upload कर दिया हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं दी, देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाएं और जाके वहां से देख सकते हैं। तो आज मैं क्लास नाइन्थ का एनालिसिस करने वाला हूं सिलेबस के बारे में कि कौन-कौन से Topics हटे हैं और कौन-कौन से Topics हम लोगों को नहीं पढ़ना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम है कि वो समझ ही नहीं पा रहे हैं कि कौन-कौन सा टॉपिक हटा है और कौन-कौन सा टॉपिक हम लोगों को पढ़ना है। तो इसी से रिलेटेड हम ये वीडियो लेके आए हैं। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों लोगों तक पहुंचाएं जिसको इस वीडियो का ज़रूरत है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग सीबीएसई का जो नोटिफिकेशन आया है उस पर हम लोग हैं, जिसमें बताया गया है कि किस किस यूनिट से कितने कितने चैप्टर से क्वेश्चंस आएंगे। तो सबसे पहले क्या है, नंबर सिस्टम। तो नंबर सिस्टम से हम लोग को 8 नंबर का क्वेश्चन देखने को मिलेगा इस बार, ठीक है। इसके बाद आता है अलजेब्रा। अलजेब्रा से 17 मार्क्स का क्वेश्चन इस बार हम लोग को देखने को मिलेगा। उसके बाद कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से, अ, 4 मार्क्स के क्वेश्चन हम लोग को देखने को मिलेंगे। उसके बाद हम लोग का आता है ज्योमेट्री। ज्योमेट्री में हम लोग को 28 मार्क्स का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ये बहुत ही ज़्यादा इसका वेटेज है, तो हम लोग को इसको अच्छे से कवर करना है, ठीक है। उसके बाद आता है मेंसुरेशन। मेंसुरेशन से 13 मार्क्स का क्वेश्चन हम लोगों को देखने को मिलेगा। उसके बाद स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी 10 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। तो ये टोटल मिला के 80 मार्क्स का क्वेश्चन आपका बनता है। तो इसी के पैटर्न पे आप लोगों को पढ़ाई करना है, जिसमें हम लोग को पता चल रहा है कि ज्योमेट्री पे हम लोग को ज़्यादा ही फोकस करना है, क्योंकि इसका वेटेज सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो, तो I hope आपको ये पूरा पैटर्न समझ में आ गया होगा कि सीबीएसई ने इस पैटर्न के आधार पे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आएंगे। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर, that is, अब हम लोग कहाँ पे आ गए हैं? अब हम लोग क्लास नाइन्थ का एनसीईआरटी बुक में हम लोग आ गए हैं। अब हम लोग हर एक चैप्टर का एनालिसिस करेंगे कि कौन-कौन चैप्टर से क्या-क्या टॉपिक डिलीट हुए हैं और किस-किस एक्सरसाइज को नहीं पढ़ना है और किस एक्सरसाइज से कौन-कौन क्वेश्चंस हटा दिए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग एनसीईआरटी के नाइन्थ बुक में हम लोग आ गए हैं। अब हम लोग इसमें वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपका चैप्टर है नंबर सिस्टम। तो हम लोग देखते हैं नंबर सिस्टम में कौन कौन सा टॉपिक हटाया गया है। तो सबसे पहला नंबर सिस्टम जो आपको दिख रहा है चैप्टर नंबर वन, तो इसमें इसमें आपको 1.1 पूरा पढ़ना है। 1.1 में आप लोगों का कोई भी चेंजिंग नहीं हुआ है। 1.1 को आप लोगों को पूरा अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग 1.2 में चलें तो 1.2 में आप लोगों का क्वेश्चन नंबर फोर को डिलीट कर दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर को आप लोग क्रॉस कर ले, ये आप लोग को इस साल नहीं पढ़ना है, ठीक है, ये आप लोग को हटा दिया गया है, ठीक है। तो चैप्टर नंबर Exercise 1.2, 1.1 और 1.2 से एक क्वेश्चन हटाया गया है, दैट इज 1.2 का क्वेश्चन नंबर फोर आप लोगों को डिलीट कर दिया गया है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज की ओर, that is real number and their decimal expansion. तो exercise that is exercise number 1.3। तो 1.3 में अगर हम लोग देखें तो 1.3 में क्वेश्चंस नंबर, Exercise 1.3 में क्वेश्चंस नंबर आपका सिक्स जो क्वेश्चन नंबर है उसको आप लोग कट कर दीजिए, ये आप लोग को सिलेबस से बाहर हो गया है, ठीक है। ये हम लोग को क्वेश्चन नंबर सिक्स नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये आप लोगों को टिक लगा लीजिए बुक में कि ये हम लोग को नहीं पढ़ना है। उसके बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज की ओर, that is representing real number on the number line. तो ये जो है ये हम लोग को पूरा ही Topics ही हटा दिया गया है। तो ये आप लोग बुक में tick कर ले, ये हम लोग को नहीं पढ़ना है। इस सेशंस में ये टॉपिक हम लोग को नहीं पढ़ना है। अगर ये Topics हट गया है तो इट मीन्स इससे रिलेटेड जो एक्सरसाइज है दैट इज Exercise 1.4, तो Exercise 1.4 को भी आप लोग कट कर लीजिए, ये हम लोग को नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब हम लोग आ गए हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर, that is operation on operation on real number. ये किस पे बेसिस है? ये बेसिस है 1.5 एक्सरसाइज पे। तो 1.5 एक्सरसाइज पे अगर हम लोग देखते हैं तो 1.5 एक्सरसाइज पे अगर हम लोग चलते हैं तो 1.5 में क्या-क्या क्वेश्चंस हटाया गया है हम लोग देखते हैं। तो 1.5 में आप लोगों का क्वेश्चन नंबर थ्री ये आप लोग कट कर लीजिए, क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर ये दोनों हम लोग को नहीं पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर को आप लोगों को ये डिलीट कर दिया गया है इस बार हम लोग, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज की ओर, दैट इज Exercise 1.6, जो कि है laws of exponent of a real number, ठीक है। तो इसमें क्या-क्या डिलीट किया गया है हम लोग देखते हैं। तो इसमें हम लोगों का 1.6 एक्सरसाइज में 1.6 Exercise में हम लोग को कुछ भी डिलीट नहीं किया गया, ये हम लोग को पूरा पढ़ना है। 1.6 में हम लोग को कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, ये हम लोग को पूरा पढ़ना है, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो ये एक्सरसाइज में जो जो डिलीटेड पोर्शन है वो मैं कवर कर दिया हूँ। अब मैं चलता हूँ नेक्स्ट एक्सरसाइज, नेक्स्ट चैप्टर की ओर। अब हम लोग चैप्टर नंबर टू में आ गए हैं, that is polynomial. तो पॉलिनोमियल में हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से Topics हटाया गया है। तो पॉलिनोमियल का बात किया जाए तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं एक्सरसाइज नंबर 2.1। तो 2.1 में आप लोगों को कुछ भी हटाया नहीं गया है, ये हम लोगों को पूरा पढ़ना है। इसमें हम लोगों को कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, ये एक्सरसाइज आप लोगों को पूरा पढ़ना है और ये एक्सरसाइज इजी एक्सरसाइज है, आप लोग इसमें पूरा बना सकते हैं। इसके बाद आता है जीरोज ऑफ द पॉलिनोमियल. तो जीरोज ऑफ द पॉलिनोमियल भी आप लोगों को हटाया नहीं गया है, तो इसमें इस ये भी आप लोगों को पूरा पढ़ना है। It means exercise 2.2 में आप लोगों को कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, तो ये भी हम लोगों को पूरा पढ़ना है, इसमें कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को सब चीज़ पढ़ना है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर, that is remainder theorem. तो रिमाइंडर थ्योरम पूरा चैप पूरा सिलेबस से हटा दिया गया है, इस बार हम लोगों को रिमाइंडर थ्योरम पढ़ना नहीं है, ठीक है। तो आप लोग टिक लगा लीजिए कि रिमाइंडर थ्योरम हम लोग को नहीं पढ़ना है। तो रिमाइंडर थ्योरम अगर हम लोगों को हटा दिया गया है, it means exercise number आपका 2.3, तो 2.3 में 2.3 में क्वेश्चंस नंबर 1, तो क्वेश्चन नंबर 1 आप लोगों को नहीं पढ़ना है, क्वेश्चन नंबर 2 आप लोगों को नहीं पढ़ना, लेकिन क्वेश्चन नंबर 3 आप लोगों को पढ़ना है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो आपका रिमाइंडर थ्योरम के बेसिस पे क्वेश्चन है, सॉरी रिमाइंडर थ्योरम नहीं, फैक्टर थ्योरम के बेसिस पे क्वेश्चन है और फैक्टर थ्योरम आपके सिलेबस में है। तो क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 को इसमें टिक लगा लीजिए, क्वेश्चन नंबर 1 और 2 नहीं पढ़ना है, 3 पढ़ना है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। तो नेक्स्ट टॉपिक है आपका फैक्टर थ्योरम। तो फैक्टर थ्योरम आप लोगों को पढ़ना है। तो factor theorem that is exam exercise 2.4, तो 2.4 भी आप लोगों को पूरा पढ़ना है, इसमें कोई भी सिलेबस में डिडक्शन नहीं हुआ है। जिसमें question number 3, question number 4 and question number 5, ये तीनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इससे आप लोगों को एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये question number 3, question number 4, question number 5 ये आप लोगों को अच्छा से कर लेना है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं अलजेब्रिक आइडेंटिटीज। तो अलजेब्रिक आइडेंटिटीज में आप लोगों का सब आइडेंटिटीज पढ़ना है, सिर्फ इसमें एक आइडेंटिटीज आप लोगों को हटा दिया गया है, that is identity number 8। तो आइडेंटिटी नंबर 8 आप लोगों को नहीं पढ़ना है, हम वो बता देते हैं कि कौन सा आइडेंटिटी नंबर 8 हम लोगों को नहीं पढ़ना है। ये, ये आइडेंटिटी आप लोगों को आइडेंटिटी नंबर 8 ये आप लोगों को नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये आप लोगों को क्रॉस कर लीजिए और इससे रिलेटेड जितना भी क्वेश्चंस है वो भी हटा दीजिए, ये हम लोगों को नहीं पढ़ना है। एग्जाम्पल नंबर 25 आप लोगों को हटा दीजिए, ये हम लोग को नहीं पढ़ना है। इसके बाद एक्सरसाइज में अगर हम लोग चलते हैं तो क्वेश्चन नंबर 11, 11 क्वेश्चन नंबर हम लोगों को नहीं पढ़ना है, 12 क्वेश्चन नंबर नहीं पढ़ना है, 13 क्वेश्चन नंबर नहीं पढ़ना और 14 क्वेश्चन नंबर नहीं पढ़ना। तो 11 से लेकर 14 तक हम लोग को कोई भी क्वेश्चंस नहीं पढ़ना है, क्योंकि ये चार जो चारों क्वेश्चंस है, ये 4 क्वेश्चंस जो है वो आइडेंटिटी नंबर 8 के बेसिस पे है। तो ये आप लोग हटा दीजिए, इसमें हम लोगों को ये चारों क्वेश्चंस नहीं पढ़ना है। ठीक है, तो आई होप इस चैप्टर से भी आपको सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, that is chapter number 3। तो चैप्टर नंबर 3 में आप लोगों को पूरा पढ़ना है, इसमें कोई भी डिडक्शन नहीं हुआ है और ये इजी चैप्टर है। तो ये आप लोगों के लिए अच्छा है कि इसमें सीबीएसई कुछ भी सिलेबस में रिड्यूस नहीं किया है, आप इसमें फुल में फुल मार्क्स ला सकते हैं। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, that is chapter number 4। तो चैप्टर नंबर 4 जो है आप लोगों का वो linear equations in two variable पढ़ना है। चैप्टर नंबर 4 में क्या है, linear equations in two variable. हाँ, तो linear equation in two variable में हम लोग देखते हैं कि क्या क्या हटाया गया है। तो linear equation in two variable में एज पर सीबीएसई ने क्या बोला है, पहले हम लोग इस पे देखते हैं। तो linear equation in two variable पे सीबीएसई ने ये बोला है कि examples problem on ratio and proportion, example problem and ratio and proportion हम लोगों को नहीं पढ़ना है, जो कि हमारे हम लोग के बुक में ये जो टॉपिक है ये ऑलरेडी पहले ही हम लोग को हटा दिया गया है। तो ये आप लोग कंफ्यूज ना हो, इस, इसलिए हम ये बताना चाहते हैं कि इसमें कोई भी चैप्टर डिलीट नहीं किया गया, ये आप लोग को पूरा पढ़ना है। जो चैप्टर सीबीएसई ने बताया है टॉपिक की हम लोग को हटा दिया गया है, वो ऑलरेडी हम लोगों को चैप्टर में नहीं है, तो ये आप लोगों को पूरा पढ़ना है, इसमें हम लोगों को कोई भी डिलीट नहीं हुआ है। रेशियो और प्रोपोर्शन वाला जो पार्ट है वो ऑलरेडी इस बुक में नहीं है, वो ऑलरेडी पहले ही हटा दिया गया है। ठीक है, तो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो इस चैप्टर में आपको पूरा पढ़ना है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, that is chapter number 5। तो चैप्टर नंबर जो 5 है वो है आप लोगों का इंट्रोडक्शन टू यूक्लिड ज्योमेट्री। तो इंट्रोडक्शन टू यूक्लिड ज्योमेट्री ये पूरा चैप्टर डिलीट कर दिया गया है। तो ये बड़ा सा इसमें कट लगा लीजिए कि ये चैप्टर आप लोगों को नहीं पढ़ना है, इसमें एक भी क्वेश्चंस नहीं पढ़ना है, कुछ भी कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ना है, ये पूरा चैप्टर ही आप लोगों का डिलीट कर दिया गया है। तो ये आप लोगों के लिए अच्छा है कि ये चैप्टर हम लोगों को नहीं पढ़ना है। अब हम लोग चैप्टर नंबर 6 में आ गए हैं, that is lines and angle. तो लाइंस एंड एंगल्स में आप लोगों का कोई भी टॉपिक डिलीट नहीं हुआ है, ये हम लोगों को पूरा पढ़ना है। तो इसमें एक भी टॉपिक आप लोगों को स्किप नहीं करना है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसमें आप लोगों को एक भी Topics डिलीट नहीं करना है और ये हम लोगों को पूरा पढ़ना है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, that is chapter number seven. तो chapter number seven I think triangle, chapter number seven आप लोगों का है ट्राइंगल। तो ट्राइंगल में हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन सा टॉपिक हटाया गया है। तो चैप-, अगर हम लोग चैप्टर नंबर सेवन में चले, ट्राइंगल चैप्टर में, तो सबसे पहले, सबसे पहले हम लोगों का ये देखिए chapter number seven that is triangle. Triangle में हम लोगों का थ्योरम हटाया गया है। तो कौन-कौन सा थ्योरम हटाया गया है, सबसे पहले हम लोग देखते हैं A S A, A S A जो थ्योरम है वो हम लोगों को डिलीट कर दिया गया है। मैं दिखा देता हूँ कि कहाँ पे है A S A. S A S हम लोग को पढ़ना है, इसमें हम लोगों को कोई चेंजिंग नहीं आया है। ए एस ए ये वाला seven point one, theorem seven point one हम लोगों को हटा दिया गया है, ये हम लोगों को सिलेबस से बाहर कर दिया गया है, ये हम लोगों को नहीं पढ़ना है। तो ये आप लोग टिक लगा लीजिए कि ये हम लोगों को नहीं पढ़ना है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट थ्योरम की ओर। तो सेवन पॉइंट वन आप लोगों को नहीं पढ़ना है। इसके बाद ट्राइंगल का जो इनइक्वालिटी वाला जो पार्ट है वो हम दिखा देते हैं। ट्राइंगल के इनइक्वालिटी वाला जो पार्ट है उससे भी हम लोगों को डिलीट किया गया है, ठीक है। तो वो जो है आप लोगों का वो कहाँ पे है हम दिखाते हैं कि सबसे ये सब ये सारा एक्सरसाइज बनाना है। कॉन्ग्रुएंसी वाला ये भी हम लोगों को पूरा पढ़ना है, इसमें भी जो कोई भी डिलीट नहीं किया गया है। इसके बाद हम लोग आते हैं, हाँ, inequality of a triangle, inequality of a triangle, इसमें थ्योरम्स को डिलीट किया गया है। तो इसमें कौन-कौन से थ्योरम्स को डिलीट किया गया है, तो इसमें जो थ्योरम है हम लोगों का सबसे पहले सेवन पॉइंट सिक्स ये हम लोगों को नहीं पढ़ना है। सेवन पॉइंट सिक्स थ्योरम नंबर को डिलीट कर दीजिए, ये हम लोगों को नहीं पढ़ना है। इसके बाद, इसके बाद वाला थ्योरम सेवन पॉइंट सेवन भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है, इसको भी डिलीट कर दीजिए। सेवन पॉइंट एट है, ये भी डिलीट कर दीजिए। ये सब हम लोगों को थ्योरम्स नहीं पढ़ना है। इसके बाद आता है एग्जाम्पल नंबर नाइन, इसको भी डिलीट कर दीजिए, ये भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है। एग्जाम्पल नंबर नाइन भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है। अब हम लोग चलते हैं आगे, अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट। तो वो सब सारा डिलीट करने के बाद उसके बेसिस पे एक्सरसाइज है, ये भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है। सेवन पॉइंट फोर हम लोगों को एक भी क्वेश्चन इससे देखने को एग्जामिनेशन में इस बार नहीं मिलेगा। और इसके बाद एक ऑप्शनल पार्ट आता है सेवन पॉइंट फाइव, सेवन पॉइंट फाइव भी कट कर दीजिए, ये भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि this exercise are not from examination point of view, ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चंस आप लोगों को नहीं आएगा। तो ये भी आप ऑप्शनल है, तो ऑप्शनल वाला भी हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को हटा देना है, ये भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, दैट इज क्वाड्रिलेटरल। तो क्वाड्रिलेटरल में हम लोग को कुछ भी चीज़ को डिलीट नहीं किया गया है, ये हम लोगों को पूरा पढ़ना है। इस चैप्टर में हम लोगों को कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, ये हम लोग को चैप्टर में हम लोगों को पूरा पढ़ना है। हम दिखा देते हैं क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल में हम लोगों का यहाँ देखिए नो डिलीटेशन, कोई भी डिलीट नहीं किया गया है। तो चैप्टर नंबर आपका क्वाड्रिलेटरल जो चैप्टर है उसमें हम लोगों को पूरा पढ़ना है, कोई भी चीज़ को डिलीट नहीं किया गया है, ठीक है। अब, अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, that is chapter number 9। अब हम लोग चैप्टर नंबर 9 में आ गए हैं, that is area of parallelogram and triangle. तो area of parallelogram and triangle ये पूरा चैप्टर डिलीट कर दिया गया है, ये हम लोगों को नहीं पढ़ना है। तो इस चैप्टर में बड़ा सा क्रॉस कर दीजिए, ये हम लोगों को इस बार इस चैप्टर से क्वेश्चंस देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ तक I hope आपको सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, ताकि इस जिस वीड-, जिस लोगों को इस वीडियो का ज़रूरत है उस लोगों तक ये पहुँच सके। और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि मैं कोई भी फ्यूचर में वीडियो लाऊं तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, that is chapter number 10। अब हम लोग चैप्टर नंबर 10 में आ गए हैं, that is circle. तो सर्कल में देखते हैं कि क्या-क्या डिलीट किया गया है। तो बेसिकली सर्कल्स जो है उसमें थ्योरम्स आप लोगों का डिलीट किया गया है। तो सबसे पहले थ्योरम नंबर 10.5 आप लोगों का डिलीट कर दिया गया है। तो थ्योरम नंबर 10.5, 10.5 डिलीट किया गया है। ये 10.1 जो एक्सरसाइज है इसमें आप लोगों का कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ है। ये 10.1 आपका एक्सरसाइज पूरा पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद अगर बात किया जाए 10.2 का, तो 10.2 में भी हम लोग को कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, ये भी हम लोगों को पूरा पढ़ना है। ये एक्सरसाइज में कुछ भी हम लोग को चेंजेस नहीं किया गया है। अब हम लोग चलते हैं थ्योरम्स। तो सबसे पहले थ्योरम 10.5, तो 10.5 जो थ्योरम्स है, हाँ ये थ्योरम्स 10.5 का जो थ्योरम है, there is one and only one circle passing through three given non collinear point. ये जो थ्योरम्स है आप लोगों को नहीं पढ़ना है, ये थ्योरम्स आप लोगों को हटा दिया गया है, ठीक है। इसके बाद थ्योरम नंबर 10.10, 10.10 भी थ्योरम नंबर आप लोगों का हटा दिया गया है। मैं दिखा देता हूँ, 10.10, 10.10 थ्योरम नंबर भी आप लोग क्रॉस कर दीजिए। 10.10 थ्योरम नंबर भी आप लोगों को नहीं पढ़ना है। 10.11, 10.10 ये थ्योरम, ये थ्योरम भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है। 10.10 थ्योरम नंबर आप लोग डिलीट कर दीजिए, इस हम लोग सिलेबस से आउट ऑफ सिलेबस हो गया है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक। इसमें यही डिलीट किया गया है, दो थ्योरम्स डिलीट किया गया और इसमें जो आपका ऑप्शनल जो एक्सरसाइज है 10.6 ये आप लोगों को नहीं पढ़ना है, ये हम लोगों को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ना है, ये इसमें भी आप लोग क्रॉस कर लीजिए। तो सर्कल्स में इतना ही डिलीट किया गया है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर। तो नेक्स्ट चैप्टर जो है हम लोगों का कंस्ट्रक्शन। तो कंस्ट्रक्शन, इवन कंस्ट्रक्शन में भी हम लोगों का डिलीट, डिलीट हुआ है। चलिए तो हम लोग देखते हैं। तो कंस्ट्रक्शन में जो हम लोग का फर्स्ट एक्सरसाइज है जो कि हम लोग किसके बेसिस पे 11.1, तो 11.1 में कोई डिलीट नहीं हुआ, 11.1 आपको पूरा पढ़ना है। 11.1 में हम लोग को कोई भी चीज़ हटाया नहीं गया, ये हम लोग को पूरा पढ़ना है। इसके बाद अगर हम लोग चले नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक की ओर, तो इसमें आप लोगों को डिलीट हुआ है। तो कौन, कौन सा एग्जाम्पल्स डिलीट हुआ है, तो सबसे पहले एग्जाम्पल नंबर 1 को आप डिलीट कर दीजिए, ये हम लोग को सिलेबस से आउट ऑफ सिलेबस हो गया है। तो एग्जाम्पल नंबर 1 सिमिलर ट्रायंगल का जितना भी एग्जाम्पल्स था वो हटा दीजिए, वो हम लोग को नहीं पढ़ना है। और उस इसके बेसिस पे एग्जाम्पल, अ, एक्सरसाइज 11.2 का क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5 ये भी हम लोगों को हटा दिया गया है, ये हम लोग को सिलेबस आउट ऑफ सिलेबस हो गया। तो क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 ही हम लोग को पढ़ना है, 4 और 5 हम लोगों को हटा दिया गया है। तो बेसिकली इसमें इतना ही चीज़ हटाया गया है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर। तो नेक्स्ट चैप्टर है डेट इज हीरोन्स फार्मूला। तो हीरोन्स फार्मूला ये one of the most important chapter है एज पर सीबीएसई। इससे हर एक साल क्वेश्चंस आता है, इससे क्वेश्चंस बनना ही बनना है। लेकिन इस बार सीबीएसई ने इससे भी Topics को डिलीट किया गया है। तो इसमें कौन सा Topics को डिलीट किया गया है, हीरोन्स फार्मूला आप लोगों को पूरा पढ़ना है। इसके बाद आप लोगों का आता है, हाँ, ये वाला पार्ट, ये जो पार्ट है आप लोगों का areas application of Heron's formula in finding areas of quadrilateral, ये टॉपिक हटा दिया गया है। तो ये टॉपिक हटा दिया गया है, तो it means आपका जो इससे बेसिस पे जितना भी एग्जाम्पल्स है वो आप लोगों को कट कर दिया गया है। तो कौन कौन सा एग्जाम्पल है, सबसे पहले ये वाला एग्जाम्पल आप लोग हटा दिए, एग्जाम्पल नंबर फाइव, फाइव जो एग्जाम्पल्स है उसको कट कर दीजिए। इसके बाद कौन सा एग्जाम्पल्स आता है इसके बेसिस पे, इसके बेसिस पे एग्जाम्पल्स नंबर 5, एग्जाम्पल नंबर 6 को भी डिलीट कर दीजिए, ये भी आप लोगों को सिलेबस से बाहर हो गया है। इसके बाद हम लोग चले नेक्स्ट एग्जाम्पल की ओर, तो एक, हाँ, ये दो एग्जाम्पल्स है, ये दोनों एग्जाम्पल से आपके क्वेश्चंस देखने को नहीं मिलेंगे। और उसके बाद ये पूरा चैप्टर 12.2 आपके सिलेबस से बाहर हो चुका है, ये एक्सरसाइज आप लोगों को नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये चैप्टर आप लोग पूरा डिलीट कर दीजिए, tick कर दीजिए, बड़ा बड़ा क्रॉस लगा दीजिए कि आप लोगों को ये एक्सरसाइज नहीं इस बार पढ़ना है, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर, that is surface area and volume. This is the most important chapter for class 9। तो इसमें कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, इसमें एक भी पॉइंट को डिलीट नहीं किया गया है, इसमें आपको फुल सिलेबस पढ़ना है, इसमें, इसमें पूरा टॉपिक पढ़ना है, इसमें एक भी टॉपिक को डिलीट नहीं किया गया। अब हम लोग चैप्टर नंबर 14 में आ गए हैं, डेट इज स्टैटिस्टिक्स। तो स्टैटिस्टिक्स में हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन सा टॉपिक को हटाया गया है। तो स्टैटिस्टिक्स में सबसे पहला जो एक्सरसाइज है डेट इज 14.1। तो 14.1 जो है एक छोटा सा एक्सरसाइज है, इसको आप लोग कर लीजिएगा, इसमें कुछ भी है नहीं, ये छोटा सा, अ, है, इसमें कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है। इसके बाद अगर हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़े, that is presentation of data. तो प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा में डेट इज 14.2, तो 14.2 भी आप लोगों को पूरा पढ़ना है। 14.2 में भी हम लोगों का कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है, ये आप लोगों को पूरा पढ़ना है। ये ये जो एक्सरसाइज है ये भी हम लोगों को पूरा पढ़ना है, इसमें कुछ भी चीज़ को डिलीट नहीं किया गया है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर, that is representation, graphical representation of data. तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा जो है इसमें आप लोगों को सिर्फ जो पढ़ना है वो हम लोगों को बार ग्राफ पढ़ना है, ओनली बार ग्राफ पढ़ना है, इसके अलावा कुछ भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है। तो बार ग्राफ हम लोगों को पढ़ना है, इस टाइप का क्वेश्चन हम लोगों को पढ़ना है, बार ग्राफ इस टाइप के क्वेश्चन हम लोगों को पढ़ना है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें हिस्टोग्राम, तो हिस्टोग्राम आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, तो हिस्टोग्राम नहीं पढ़ना है, इसको बड़े से बड़ा सा क्रॉस कर दीजिए कि इसको हम लोगों को इस बार नहीं पढ़ना है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों को देखने को नहीं मिलेंगे इस बार, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं बार ग्राफ के बाद, सॉरी हिस्टोग्राम, हिस्टोग्राम आप लोगों को नहीं पढ़ना है। हिस्टोग्राम के बाद आता है फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। तो हिस्टोग्राम में आपका इस टाइप्स के क्वेश्चन हटा दिए गए हैं, इस टाइप्स के क्वेश्चन आप लोगों को नहीं देखेंगे, देखने को मिलेंगे, इस टाइप्स के क्वेश्चन आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। अब हम लोग चलते हैं next, that is frequency polygon. तो फ्रीक्वेंसी पॉलीगन में अगर हम लोग देखें तो फ्रीक्वेंसी पॉलीगन भी हम लोगों को हटा दिया गया है, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन भी हम लोगों के सिलेबस से हटा दिया गया है, ये भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है। तो इसके बेसिस पे जो हाँ इस टाइप का जो क्वेश्चंस है आप लोगों को नहीं देख, देखने को मिलेगा, इस टाइप का जो क्वेश्चंस है आप लोगों को नहीं पढ़ना है इस बार, ठीक है। तो इसके बेसिस पे जो एग्जाम्पल्स है वो भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है। फ्रीक्वेंसी पॉलीगन इस टाइप का क्वेश्चंस हम लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, इस टाइप का क्वेश्चंस आप लोगों को नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्या है, हाँ that is example number nine. तो एग्जाम्पल नंबर नाइन भी आप क्रॉस कर लीजिए, एग्जाम्पल नंबर नाइन भी आप लोगों को नहीं पढ़ना है। अब इसके बाद आता है, इसके बाद आता है 14.3। तो इसी के बेसिस पे 14.3 है, तो इसमें जो एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका फोर के बाद सारा क्वेश्चन आप लोगों को डिलीट कर दिया गया है, क्योंकि ये बार ग्राफ, ये फ्रीक्वेंसी पॉलीगन नहीं तो हिस्टोग्राम से बेसिस पे क्वेश्चंस है, तो ये आप लोगों को पूरा हटा दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर हट गया है, क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोगों को हटा दिया गया है, क्वेश्चन नंबर सिक्स भी हटा दिया गया है, क्वेश्चन नंबर सिक्स भी हटा दिया गया है, क्वेश्चन नंबर सेवन को भी आप लोग क्रॉस कर दीजिए, इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर एट और nine, question number eight nine ये भी आप लोगों को हटा दिया गया है। ये क्वेश्चन नंबर एट और क्वेश्चन नंबर नाइन को भी आप लोग क्रॉस कर दीजिए, ये आप लोगों के एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, क्वेश्चन नंबर एट और क्वेश्चन नंबर नाइन। इसके बाद आता है मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। तो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी भी ये टॉपिक आप लोगों के सिलेबस से हटा दिया गया है। मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी पे आप लोगों को नहीं पढ़ना है, ये भी टॉपिक आप लोगों के सिलेबस से डिलीट कर दिया गया है। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं तो इसके बेसिस पे जो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस है वो भी आप लोग पूरा डिलीट कर दीजिए, वो हम लोगों को एक्सरसाइज नहीं पढ़ना है। That is exercise number, exercise number 14.4। तो 14.4 भी आप लोगों को नहीं पढ़ना है, ये पूरा सिलेबस से बाहर कर दिया गया है। ठीक है, तो स्टैटिक्स में इतना ही चैप्टर को, इतना टॉपिक को डिलीट किया गया है। अब हम लोग चलते हैं लास्ट चैप्टर की ओर, that is probability. तो प्रोबेबिलिटी में कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ है, इसे आपको पूरा पढ़ना है और ये एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो ये प्रोबेबिलिटी में आपको पूरा चीज़ पढ़ना है। तो इसी तरह हम ये पूरा चैप्टर कवर कर लिए हैं कि किस चैप्टर से कौन सा एक्सरसाइज पढ़ना है, कौन सा एक्सरसाइज को नहीं पढ़ना है, कौन से टॉपिक को पढ़ना है और कौन से टॉपिक को नहीं पढ़ना है। तो I hope आपको ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल होगा। अगर आपको हमारा वीडियो ये पसंद आया है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और Sai Academy के साथ जुड़े, जुड़े रहें लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए। और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो फ्यूचर में डालूं आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो मैं फिर से मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.